Hello friends, welcome to my YouTube channel आज मैं करने वाला हूँ मुंबई दर्शन ओला में जी हाँ ओला की सवारी जो की मैंने किया था ओला रेंटल राइड में तो मैं इसके बारे में डीटेल्स में आपको बताने जा रहा हूँ कि ओला में हम कैसे मुंबई दर्शन कर सकते हैं मैंने अपनी जर्नी शुरू की थी नवी मुंबई से और मैंने इस जर्नी को शुरू करने के लिए पहले से ही प्लैन बना लिया था कि मुझे कहां-कहां जाना है ध्यान दीजेगा कि ओला के मुंबई दर्शन में आपको कोई गाइड नहीं मिलेगा इसलिए आपको पहले से ही रिसर्च कर लेना है कि आप कहां-कहां जाना चाते हैं तो सबसे पहले आपको ओला एप में जाके ओला रेंटल राइड ऑप्शन को चूस करना पड़ेगा जहां पर मैंने 6 घंटे की राइड जो की 101 किलोमीटर तक होगा उसे चूस किया था इसका प्राइस मुझे धाई हजार के करीब पड़ा मैंने ओला का माइक्रो ओप्शन चूस किया था इसलिए इस राइड पे हम चारजन एकसा जा सकते हैं अगर आप ज्यादा लोग हैं तो आप SUV ऑप्शन भी ले सकते हैं पर वो थोड़ा कॉसली पड़ेगा ओला रेंटल राइट के कुछ फाइदे भी हैं और कुछ लुकसान भी हैं सबसे बड़ा फाइदा तो यह है कि आप उहां पे अपने मर्जी के माफिक कितना भी समय किसी पर्टिकुलर स्पॉट पे स्पेंट कर सकते हैं कोई रोक टोक नहीं है और सबसे बड़ा नुकसान यह है कि आपको कोई गाइड नहीं मिलेगा यहां पर इसका मतलब आपको आपका होमवक सबसे पहले करके जाना पड़ेगा तो मेरा सबसे पहला स्पॉट था गेटवे ओफ इंडिया जो की कोलाबा में है गेटवे ओफ इंडिया के बगल में आपको दिखेगा दताज महल पैलेस जो की एक फाइव स्टार होटल है और यहां से आप कुइन्स लाइन फ्लोटिंग रेस्टरांट की सर्विस भी ले सकते हैं यहां पर कबूतरों की भरमार है और आप देख सकते हैं कि यह कबूतर किसी से डर भी नहीं रहे हैं और यह अपने खाने पीने में लगे हुए हैं आप यहां पर इस पेड़ को देख सकते हैं जो की कबूतरों से भरा पड़ा है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर देख सकते हैं गेडवे आफ इंडिया से आप अलिफंटा केव जाने की फेरी राइड ले सकते हैं जिसके बारे में मैं आपको अपने अगले वीडियो में डिटेल में बताऊंगा मेरा अगला स्पॉट था नरिवन पॉइंट यहां दीजरी में में आपको अटरब कर दएना की फेरी के ब mois है? खाल राइड हैं कर दो झाल झाल नरीमन पॉइंट काफी कमाल की जगह है अगर आप यहां पर आते हैं तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और आप काफी समय यहां पर स्पेंट करना चाहेंगे इस रास्ते को कुईन्स नेकलेस या फिर मरीन ड्राइव भी कहते हैं झाल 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 और सामने है चौपाटी बीच और अब हम आ चुके हैं हैंगिंग गार्डन्स में शेहर के बीच में ये गार्डन आपको काफी सुकून देगा वैसे हैंगिंग गार्डन में कुछ भी हैंगिंग तो नहीं है पर आप यहाँ पर ये सन क्लॉक जो की मुझे काफी इंटरस्टिंग लगा आप इसे देख सकते हैं जो कि आपको एकुरेट टाइम बताता है कि आपको की मुझे काफी बताता है और फिर हम हाजी अली दरगा के सामने से चल दिये बैंटरा वरली सी लिंक की ओर हम होहजा है है ह की कलाओ गिए होगा कैसा का लिए होगा है भी अटर भी और य अट झाल झाल और अब हमारी ओला जा रही है बैंडरा वरली सीलिंग के उपर से जो की बैंडरा और वरली को इस ब्रिज के माध्यम से जोडता है झाल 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 और अब हम हैं गैलेक्सी अपार्टमेंट के सामने जो की सल्मान खान का घर है और ये है शारुक खान का बंगलो मननत झाल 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 मननत से थोड़ा आगे जाकर आपको ये बैंड स्टैंड का बीच मिलेगा जहां पर आप कुछ समय स्प्रेंट कर सकते हैं और आज का हमारा आखरी स्पॉर्ट था जुहू बीच जहां पर हमने लंच किया और उसके बाद हम अपने घर चले गए ओला रेंटल राइड में मुंबई दर्शन मेरे लिए यादगार थी और मैं आपको ये रिकमेंड करता हूँ मेरे मुंबई ट्रिप के बाकी वीडियो को भी जरूर देखिएगा अगर आपको मेरी ये वीडियो इंफर्मेटिव लगे तो इसे लाइक शेयर और सस्क्राइब जरूर कीजेगा धन्यवाद झाल झाल शेयर वीडियो आपको ये जरूर करता हुआगा रिकमेंड करता हूँ झाल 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 झाल